बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं cook with shagufta. आज मैं बहुत ही ज़बरदस्त से snacks बना रही हूँ जो कि है Potato Half Moon। आप अपने घर में इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देखिएगा, फिर ही आपको लगेगा कि ये मैंने बहुत ही मज़े के तैयार किए हैं। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं हाफ मून। हाफ मून बनाने के लिए मैंने लिया है एक बाउल। बाउल में मैं डेढ़ कप मैदा डाल रही हूँ। मैदे में शामिल कर रही हूँ हाफ टी स्पून नमक का। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा। और तीन टेबल स्पून इसमें मैं ऑयल डाल रही हूँ। अच्छी तरह से मैदे में मिक्स करेंगे नमक और ऑयल को। अच्छी तरह से मिक्स हो गया है नमक और ऑयल। अब मैं इसमें पानी शामिल करूँगी। पानी भी एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके ही शामिल करेंगे और नॉर्मल सॉफ्ट सी डो हम तैयार करेंगे। पाँच मिनट तक अच्छी तरह से मैंने आटे को गूंदा है। अब हल्का सा ऑयल लगा देंगे ऊपर और ढक कर रख रही हूँ तकरीबन दस मिनट के लिए। अब आलूओं की कोटिंग तैयार करते हैं। तीन अदद मैंने बॉयल आलू लिए थे। आलूओं को अच्छी तरह से मैंने मैश कर लिया है। आलूओं में शामिल कर रही हूँ एक अदद बारीक चॉप कटिंग किया हुआ प्याज, हाफ टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्च डाल रही हूँ, हाफ टेबल स्पून पिसी हुई लाल मिर्च डाल रही हूँ, हाफ टी स्पून पिसा हुआ धनिया डाल रही हूँ, वन टीस्पून नमक का शामिल कर रही हूँ, हाफ टी स्पून पिसा हुआ गरम मसाला डाल रही हूँ, हाफ टेबल स्पून चाट मसाले का डाल रही हूँ। अच्छी तरह से सारे मसाले आलूओं में मिक्स करेंगे। सारे मसाले आलूओं में अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। इसे एक तरफ रख देते हैं। अब आटे की तरफ चलते हैं। दस मिनट हो गए हैं आटे को रखे हुए और छोटे-छोटे से हम पेड़े तैयार कर लेते हैं। एक पेड़ा उठाएंगे और इसकी छोटी सी रोटी बेलेंगे। पतली सी और छोटी सी रोटी बेलनी है, ज़्यादा बड़ी नहीं बेलनी है। ये देखें, बहुत ही पतली रोटी है। मेरे पास ये सांचा था जो हाफ मून का था। ये बहुत ही आसानी आप बाज़ार से ख़रीद सकते हैं और बहुत ही सस्ता ये मिल जाता है। इसके किनारों में हम थोड़ा-थोड़ा सा पानी लगा देंगे और अच्छी तरह से प्रेस करेंगे और जो एक्स्ट्रा में आटा है उसे हम निकाल देंगे। ये देखें, हाफ मून तैयार हो चुके हैं। अगर जिनके पास ये सांचा नहीं है, मैं उनके लिए ये सिखा रही हूँ, वो बग़ैर सांचे के भी खुद बना सकते हैं घर पर। ये देखें, छोटी सी पतली सी इसी तरह की रोटी बेलेंगे और एक तरफ हम आलू रखेंगे और किनारे पर थोड़ा थोड़ा सा पानी लगा देंगे। अब रोटी को फोल्ड करेंगे, अच्छी तरह से दबा देंगे किनारों को और फोर्क की मदद से डिज़ाइन डाल देंगे। ये देखें, घर पर भी हम बासानी इसे बना सकते हैं। इसी तरह मैं सारे तैयार करके आपको दिखाऊंगी। और फ्लेम पर मैंने पहले से ही शैलो फ्राई ऑयल रखा हुआ था। ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो गया था तो इसमें मैं एक एक करके शामिल कर दूंगी। हम डीप फ्राई नहीं करेंगे बल्कि इसे शैलो फ्राई करेंगे और कुछ सेकंड बाद मैं इनकी साइड चेंज कर रही हूँ। ये बहुत ही मज़े के तैयार होते हैं, ऊपर से इतने ही क्रिस्पी, अंदर से इतना ही सॉफ्ट होते हैं। आप एक बार इन्हें घर पर ज़रूर बनाइएगा। और आप देख सकते हैं कि ये मैं शैलो फ्राई कर रही हूँ तो इसके किनारे हल्के हल्के से रह गए हैं जो कि पके नहीं है, उसे हम इस तरह रख कर भी पका सकते हैं। अगर आपको ज़रा सी भी मेरी रेसिपी अच्छी लग रही है तो मेरे चैनल को ज़रूर लाइक किया करें, मेरी रेसिपी को ज़रूर कमेंट्स में बताया करें कि आपको ये किस तरह की लगी है। और ये देखें, मैंने सारी तरफ से अच्छी तरह से इसे पका लिया है और माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मज़े के तैयार हुए हैं। आप अपने घर में हाफ मून ज़रूर बनाकर खाइएगा और मुझे नीचे फीडबैक में ज़रूर बताइएगा कि ये आपको किस तरह के लगे। वीडियो देखने का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।